नमस्कार दोस्तों, मैं हूं आलोक। स्वागत है आप सभी का आप सभी के अपने ही YouTube channel Alok's blog पर। दोस्तों, जैसा कि आप लोगों ने मेरी प्रीवियस वीडियो के अंदर देखा कि मैंने नर्सरी से लाए हुए रेननकुलस की रिपोर्टिंग कर ली है। रेननकुलस के साथ ही मैंने तीन प्रेमुला और एक सिनरेरिया का भी प्लांट लिया था, उसकी रिपोर्टिंग भी यहाँ मैं कर रहा हूँ। और इस बार मैंने ये जो मिट्टी ली है उसको तो मैंने तत्काल जो है वो निकाला था और उसी मिट्टी में रिपोर्ट कर दिया था, लेकिन इस बार मैं जो मिट्टी इस्तेमाल कर रहा हूँ इसको मैंने दो दिन अच्छे से धूप दिखा लिया है। हालांकि कोई फ़र्क नहीं पड़ता अगर आप सारे प्रिकॉशंस जो हैं अपनाते हैं। आप मेरी प्रीवियस वीडियो के अंदर देख लीजिए, मैंने जो प्रिकॉशंस अपनाए हैं उसको अपनाने के बाद आप मतलब किसी पॉट के अंदर से सॉइल निकाल कर आप तुरंत डायरेक्टली इस्तेमाल कर सकते हैं। तो ये प्रेमुला की भी रिपोर्टिंग बहुत ज़्यादा ज़रूरी थी, क्योंकि अब तो धीरे धीरे करके जो है वो फरवरी का मंथ आ रहा है और फरवरी के बाद जो है मैक्सिमम मार्च के लास्ट तक, मतलब ये दो महीने का टाइम है इन विंटर फ्लावरिंग प्लांट के फ्लावरिंग के लिए। उसके बाद जैसे ही अप्रैल का मंथ आएगा धीरे धीरे करके ये मरना शुरू कर देते हैं। और यहाँ प्रेमुला की रिपोर्टिंग कंप्लीट हो चुकी थी, तो सिनेरेरिया का जो प्लांट है, अभी मेरे सिनेरेरिया जो मैंने दो पहले से लगाए थे उनके अंदर भी जो है सिर्फ बडिंग स्टार्ट हुई है, अभी फ्लावरिंग नहीं हो रही है। तो ये भी जो प्लांट था बहुत ही हेल्दी था और सिक्सटी रुपीज़ में मुझे प्रेमुला, प्रेमरोज या मतलब आपका ये सिनेरेरिया, ये सारे जो है मिल गए थे। अब जो हमारा मेन टॉपिक है आज का कि गुलदावदी के प्लांट हमारे जो हैं इनको हम मतलब जब इनके फ्लावर्स पूरी तरीके से ख़राब हो जाते हैं तो क्या करना चाहिए। बहुत सारे लोग तो क्या करते हैं कि इनको उनको ये लगता है कि अब प्लांट पूरी तरीके से यूजलेस हो चुका है, वो प्लांट को तुरंत ही जो है वो कट करते हैं और कट करने के बाद जो है पॉट को खाली करके प्लांट मतलब फेंक देते हैं। लेकिन आप लोगों को मैं ये बताना चाहूँगा कि गुलदावदी एक ऐसा प्लांट है जिसको एक बार आप अपने गार्डन के अंदर ऐड कर लेते हैं तो कई सालों तक, मतलब आप जब तक जो है रखना चाहें तब तक ये आपके गार्डन के अंदर बिना किसी नुकसान के बना रहता है। बाकी के आपको दिख ही रहे होंगे काफ़ी सारे विंटर फ्लावरिंग प्लांट में फ्लावरिंग हो रही है, लेकिन रह रह के बारिश के भी आसार बन जाते हैं तो थोड़ा डर सा लग जाता है। और बारिश ने ही मेरी गुलदावदी को थोड़ा जल्दी ख़राब कर दिया। तो ये सारी गुलदावदी मेरी जो हैं अब पूरी तरीके से फेड हो चुकी हैं, ख़राब हो चुकी हैं, इनको रखने का अब कोई मतलब नहीं बनता। तो मैं क्या करता हूँ वो मैं आप लोगों के साथ शेयर करूँगा। तो मैं पूरी तरीके से देखिए ऊपर की जो ब्रांचेज होती हैं उनको पूरी तरीके से कट कर देता हूँ और नीचे से जो सकर्स निकल रहे होते हैं इनके अंदर, जैसे गुलाब के पौधों में हम उन सकर्स को काट के फेंक देते हैं, लेकिन गुलदावदी में हमको रखना है, उसके बाद जो है जो भी पॉट आप इस्तेमाल कीजिए उस पर अगर लिखने लायक है, चाहे तो परमानेंट मार्कर या पेन से लिखा जा सकता है तो पेन से लिख लीजिए, मतलब वो प्लांट हमारा किस कलर का है आप कट कर दीजिए। अगर मतलब एक ही कलर के आपके पास कई गमले हैं तो फिर रखने का मतलब सारों को रखने का कोई ज़रूरत नहीं है, क्योंकि एक गमला अगर आप इनका बचा ले जाते हैं तो उस गमले के अंदर जो सकर्स निकलते हैं उन सकर्स की cutting को लगा लगा कर आप बहुत सारे प्लांट इनके ऑलरेडी बना सकते हैं। तो मैं इस तरीके से पेन से मैं लिख ले रहा हूँ, मतलब कौन सा किस कलर का है, और थोड़ा चेक भी मुझे करना पड़ रहा है क्योंकि मेरे पास मैरून के तीन सेट थे अलग-अलग, तो और येलो के मेरे पास दो सेट थे, कुछ मैंने नए ऐड किए थे। जो नए ऐड किए थे तो उसमें तो मुझे बहुत ज़्यादा सोचने की ज़रूरत नहीं है, लेकिन येलो और मैरून में मुझे थोड़ा जो है डिफ्रेंशिएट करना थोड़ा मुश्किल हो रहा था। फिर भी जो है मैंने अपनी तरफ से देखकर अच्छे से जो मेरे पास मतलब एक गमला अगर मैंने सुरक्षित कर लिया जिस कलर का, तो बाकी गमले मैं खाली कर ले रहा हूँ। और जिस मतलब एक गमला जिसको मैं सुरक्षित कर रहा हूँ उसको मैं ऊपर से पूरी तरीके से कट कर दे रहा हूँ, आपको दिख रहा होगा, और जिसको निकालना है उसको जड़ों से पूरी तरीके से निकाल दे रहा हूँ। जैसे कि ये प्लांट जो है देखिए, इसको मुझे सुरक्षित करना था तो मैंने ऊपर का कट कर दिया और उसके बाद जो है उसका कलर कौन सा है ये पॉट के ऊपर लिख दिया। अगर आपके पास परमानेंट मार्कर होता है तो बहुत ही अच्छा होता है, लेकिन अगर आप मान लीजिए प्लास्टिक पॉट की अपेक्षा जो है आप मिट्टी के गमले का इस्तेमाल करते हैं या फिर सीमेंट पॉट का इस्तेमाल करते हैं, तो उसमें आप क्या कर सकते हैं कि कागज़ की चिट पर लिखकर उसके ऊपर मोटा वाला जो चौड़ा वाला ट्रांसपेरेंट टेप होता है उससे कवर कर सकते हैं। या फिर अगर आप किसी भी तरीके से जो है एक चिट लगाकर जो है पॉलीथीन के अंदर बंद करके आप गमले के अंदर स्टिक के साथ रख सकते हैं। इससे आपको कलर जो है वो कंफर्म रहेगा। मेरे पास जो कि इस बार बहुत सारे कलर्स थे तो मैंने सबको जो है इसी तरीके से आइडेंटिफाई करने के लिए जो मतलब ये छः सात कलर जितने भी मेरे पास हो पाए थे मैंने सबको इस तरीके से कट करके रख लिया। और बाकी गमलों को मैंने यहाँ पर देखिए खाली कर लिया है, तो इसको अब मैं धूप दिखाने के लिए छोड़ दे रहा हूँ, क्योंकि मेरे पास ऑलरेडी एनुअल chrysanthemum जो है वो फ्लावरिंग पर अब धीरे धीरे करके आने वाला है और वो पड़ा हुआ है बिना पॉट के, मतलब उसको मैंने ग्रो बैग के अंदर लगा रखा है, उसी में वो पड़ा हुआ है। तो ये जो खाली हुए हैं पॉट, इनके अंदर मैं अब एनुअल chrysanthemum डाल दूंगा। और ये जो बचे हुए मेरे प्लांट थे, मतलब जो मैंने आ, कट करके रख दिए हैं सेव करके नेक्स्ट ईयर cutting लगाने के लिए। नेक्स्ट ईयर क्या, यही अप्रैल से ही अब की बार मैं cutting लगाना शुरू करूंगा और कई शिफ्ट में इस बार मैं cutting को लगाऊंगा। एक पॉट ये मुझसे थोड़ा टूट गया क्योंकि मैंने बहुत ज़ोर लगाकर खींचने की कोशिश में, क्योंकि ये होता तो ये बहुत मजबूत है, अगर इसमें धूप ज़्यादा, अगर आपको धूप में रखना है तो ये बहुत ही अच्छा पॉट होता है ये था, मतलब आपका ये वाला, और बहुत ही बढ़िया इसके साथ मेरा एक्सपीरियंस है। लेकिन मैंने थोड़ा ज़ोर ज़्यादा लगा दिया और ज़ोर लगाने से पॉट मेरा फट गया। गार्डन काफ़ी ज़्यादा गंदा हो चुका था, तो उसकी मैं अब साफ़ सफाई भी कर ले रहा हूँ, क्योंकि है क्या कि गार्डन के अंदर जब गंदगी होती है तो बड़ा ही जो है वो देखकर अटपटा सा लगता है।
वैसे तो मेरा गार्डन जो है अभी जब जब से काम चल रहा है घर का, पूरी तरीके से अस्त व्यस्त और गंदा ही बना हुआ है। चलिए मिलते हैं आप लोगों से किसी नई वीडियो में, तब तक के लिए अपना और अपनों का ख्याल रखिएगा। Happy gardening, bye bye and take care.